में हम लोग चाचा चीची पढ़ेंगे हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सी एच च के लिए यूज़ किया जाता है। सी एच ए किसके लिए यूज़ किया जाता है? चा के लिए। किसके लिए? चा के लिए। सी एच आई किसके लिए यूज़ किया जाता है? ची के लिए। और वो भी कौन सी ची के लिए? छोटी ची के लिए। फिर सी एच डबल ई कौन सी ची के लिए यूज़ किया जाता है? बड़ी ची के लिए। अब यहाँ पे चू है। सी एच यू ये छोटा चू के लिए यूज़ किया जाता है। किसके लिए? छोटे चू के लिए। सी एच डबल ओ ये बड़े चू के लिए यूज़ किया जाता है। ये किसके लिए यूज़ किया जाता है? बड़े चू के लिए। चे सी एच ई चे सी एच ए आई चय सी एच ए आई चय सी एच ओ चो सी एच ए यू चौ सी एच ए एन चन सी एच ए एच च। एक और बार रीडिंग डालेंगे। इस बार पहले हिंदी में, उसके बाद फिर इंग्लिश में। च, चा, ची ची, चू चू। चे चे, चो, चौ, चन, च। अब इंग्लिश में C H C H A C H I ये याद रखिएगा। इसी से हमें लेटर बनाने में काम आता है ये। C H double E C H U C H double O C H E C H A I C H O C H A U C H A N C H A H अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो एक लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Bye bye.